क्या तुम स्कूल जाते हो इस सेंटेंस के इंगली जानेंगे आज के इस वीडियो में तो पहले हम देखते हैं सेंटेंस के अंत में क्या है इसमें जाते हो तो जिस हिंदी सेंटेंस के अंत में क्रिया के साथ ते होता है ती है ताहूं आता है तो ऐसे सेंटेंस प्रजेंट ए या Dutch helping word subject के नुसार, तहां पर दू रहेगा, उसके बाद हम लिखेंगे subject, तुम की English, you, उसके बाद हम लिखेंगे verb, भर बेज जाते हो, यानि जाना की English, go, फिर हम लिखेंगे school की English, उससे पहले to, लगाएंगे school, do you go to school, क्या तुम school जाते हो, इसकी English है, do you go to school, एदी sentence होता क्या तुम प्रति दिन school जाते हो, do you go to school everyday, do you go to school everyday, मिलते हैं इसी तरह के और भी Hindi to English translation के next वीडियो में तू चैनल पर नए है, तू चैनल कूल सब्सक्राइब कर लिजिए, thanks for watching